हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पे। तो अभी जिस शेयर की हम एनालिसिस करेंगे वो है Havells india limited. और Havells india limited एक बहुत ही भरोसेमंद शेयर है जिसमें हम अपने पैसे लगा के उसे छोड़ सकते हैं, इन्वेस्ट करके उसे छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो ये जो टाइम फ्रेम है, एक मिनट मैं time frame daily time frame पे चला जाता हूँ। तो ये मार्च में, मई मार्च में जब लास्ट टाइम कोरोना के बाद जब करेक्शन हुआ था, होने के बाद यहाँ पे एक अच्छा खासा रैली आया था। रैली आने के बाद ये कंसोलिडेट हुआ है, ठीक है। ये था ट्रेंड और ये यहाँ पे बनाया है फ्लैग। तो पोल एंड फ्लैग यहाँ पे पैटर्न बनाया था और यहाँ से यहाँ पे इसने breakout दिया है, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे breakout देने के बाद क्या हुआ है, breakout देने के बाद ये यहाँ पे आया है और ये जो फर्स्ट टाइम जब आके इसने हिट किया था तो ये अभी एज ए रेजिस्टेंस एक्ट कर रहा था, लेकिन इसने रेजिस्टेंस के ऊपर breakout दे दिया और देने के बाद ब्यूटीफुली देखिए यहाँ पे उसको सपोर्ट मतलब देने के बाद इस ये एज ए सपोर्ट एक्ट करने लगा और उसे होल्ड भी किया हुआ है, ठीक है। तो breakout देने के बाद उसे होल्ड करके रखा हुआ है और होल्ड करने के बाद यहाँ पे द डे मतलब परसों इसने एक बार कोशिश किया है देने का breakout, लेकिन इनसाइड ही क्लोज हुआ है। और कल का जो दिन था उस दिन क्या हुआ कि इसने ऊपर क्लोज, ऊपर ओपनिंग हुआ और नीचे मतलब क्लोजिंग भी वहीं पे हुआ है। एक इनडिसिसिव डिसीजन जैसा कैंडल बनाया है। तो यहाँ पे देखने की वाली ये चीज़ है कि जो आज जब मार्केट ओपन होता है, तो जब आज मार्केट ओपन होगा तो फ्लैट मार्केट ओपन होके अगर ऊपर जाएगा तो हम इसमें अपनी कंडीशन, अपनी पोजीशन बना सकते हैं, क्योंकि अपना जो stop loss रहेगा बहुत छोटा stop loss रखेंगे हम लोग। बारह सौ पैंसठ का ये शेयर चल रहा है तो हम इस क्या बोल इस रेजिस्टेंस लाइन के नीचे अपना stop loss रखेंगे, ठीक है। जो अपना stop loss रहेगा वो रहेगा बारह सौ पचास संतावन के आसपास। अगर आपको देखिए क्या है, अभी इस रेंज में फंसा है तो जो अपना टारगेट बनता है इस रेंज का डबल बनता है, तो उससे क्या होगा बारह सौ बीस से लेके बारह सौ साठ का ये जो रेंज है, इसका मतलब चालीस अस्सी रुपये यहाँ से अपना टारगेट बन रहा है। तो बारह सौ साठ में अगर अस्सी ऐड कर दे तो वो होता है तेरह सौ चालीस, ठीक है। तो अपना जो टारगेट बन रहा है वो यहाँ के आसपास बन रहा है, तेरह सौ चालीस के आसपास बन रहा है, ठीक है। और तेरह सौ चालीस एक अच्छा खासा यहाँ पे ये रहा अपना ये टारगेट बन रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ये शेयर आएगा फिर से यहाँ से हिट करके हो सकता है नीचे आ जाए, लेकिन अभी जो कंडीशन दिख रही है, लग दिख रही है कि ये यहाँ से हिट करके ऊपर जाएगा। और मेरी बात मानिए, अगर यहाँ से breakout देता है तो बहुत तेज़ ऊपर जाएगा। मतलब जब भी शेयर कोई भी ऑल टाइम हाई बनाता है और अपना ये जो यहाँ पे देखिए कितनी दिनों से ये यहाँ पे ही सारे बायर्स एक्युमुलेट हो रहे हैं और इसको नीचे जाने नहीं दिए हैं, तो जितने भी बायर्स हैं वो आएंगे और इसको बहुत तेज़ी से ऊपर लेके जाएंगे, क्योंकि ऊपर कोई भी रेजिस्टेंस नहीं है, बहुत ही ज़्यादा स्पेस है इस शेयर को ट्रैवल करने का, ठीक है। और टेक्निकली हम बात कर रहे हैं, इसका जो डबल होगा वो तेरह सौ अस्सी, चालीस रुपये के आसपास होगा। तो आप क्या कर सकते हैं, अपना stop loss एक तो यहाँ पे सेट कर सकते हैं 1215 पे, जो कि बहुत बड़ा होगा, मैं रिकमेंड नहीं करूँगा और मैं खुद भी उतना बड़ा stop loss नहीं लगाऊँगा। अगर ये शेयर यहाँ से आज ओपन होके ऊपर की ओर जाता है, ठीक है, प्राइस एक्शन बना के, तो वेल एंड गुड। एक छोटे से stop loss के साथ, आठ रुपये के stop loss के साथ मैं इसमें अपना पोजीशन बनाऊँगा और मैं minimum one raise to two profit book करने की कोशिश करूँगा, ठीक है। Minimum one raise to two profit book करने की कोशिश करूँगा। प्रॉफिट बुक नहीं करूँगा, अगर ये इसे क्रॉस करके ऊपर जाता है तो मैं अपना stop loss क्या करूँगा, ट्रेल करके ये जो नया रेजिस्टेंस है, ये जो नया हाई बनाया है, ठीक है, इसके नीचे मैं पुट कर दूँगा। तो इसमें अपनी हम पोजीशन बना सकते हैं और अपनी और अच्छे से कहाँ पे पोजीशन बनाना उसके लिए हम और छोटे टाइम फ्रेम पे चले जाएंगे, थर्टी मिनट टाइम फ्रेम पे चले जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे आके इसने, ठीक है, इसी चैनल के अंदर, इसी रेंज के अंदर घूमता रहा और <clears throat> तेईस को इसने एक breakout दिया, फिर से नीचे आ गया है, ठीक है। आने के बाद, ठीक है, लास्ट ये जो चौबीस को ये देखिए लास्ट जो ये मतलब लास्ट हाफ में ये फिर से ऊपर गया है एंड ये जो ट्रेंड था, ये जो रेजिस्टेंस था, उसके ऊपर इसने क्लोज दिया है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, अपना stop loss यहाँ पे रखेंगे 1257 के आसपास और यहाँ पे एक छोटी सी पोजीशन बनाएंगे, ठीक है। और हम आ, अपना फर्स्ट टारगेट 1280, उसके बाद ऑल टाइम हाई के लिए वेट करेंगे। यहाँ पे रख के क्या कर सकते हैं, अगर आप सौ, सौ क्वान्टिटी यहाँ पे बाई करते हैं तो ये जब बारह सौ वन रेस टू टू का जो हमें <clears throat> प्रॉफिट हो जाएगा तो हम क्या करेंगे, 50% में अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे और 50% रोक के रखेंगे, उसका stop loss यहाँ पे ट्रेल कर देंगे और वेट करेंगे कि ये ऑल टाइम हाई बनाएगा, 1340 के आसपास जाएगा तो हम पूरी क्वांटिटी अपनी एग्जिट करेंगे। तो आशा करता हूँ आपको ये एनालिसिस समझ में आई हो। एक अच्छे खासे रेंज में है, एक अच्छे जगह पे है जहाँ पे बहुत ही छोटे stop loss के साथ हमें एक अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है। तो इसको आज आप अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हैं और बाई करने के बारे में सोच सकते हैं। तो आज का शेयर था ये Havells india limited, ठीक है। तो चलिए हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कंटेंट अच्छा लगे तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। धन्यवाद।